जय जगन्नाथ। आज rath yatra विशेष पर मैं फिर से एक बार कुछ स्पेशल लेकर आई हूँ, जो है Rasabali. ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। Orissa में ये बहुत फेमस है, भगवान को 56 bhog में ये लगाया जाता है। इसे बनाने के लिए बहुत ही कम Ingredients लगते हैं और बहुत आसानी से ये घर में बन जाता है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं Rasabali बनाना। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें थोड़ा सा पानी पहले से डाल दिया है और आधा लीटर दूध फिर डाल दिया है, जिसमें दूध नीचे बर्तन में चिपके ना। इस आधा लीटर दूध को हमें लो फ्लेम पर पकाना है। इसे एक बॉईल आने तक, लो फ्लेम पर ही बॉईल आ जाए इतना हमें पकाना है और बीच-बीच में चलाते जाना है। इसे अच्छी तरह से नीचे से चम्मच चलाते हुए वो स्टर करें, वरना ये नीचे लग सकता है और आपकी Rasabali का स्वाद जो है वो ख़राब हो सकता है। इसे लगातार चलाते हुए इसे उबाल आने दें। 8 से 9 मिनट हो गए हैं, ये बॉईल आ गया है। अब हम इसे 10 मिनट और पकाएंगे। नीचे से अच्छी तरह से चलाते हुए इसे पकाएं, वरना ये नीचे लग सकता है। जगन्नाथ स्वामी को Orissa में बहुत ही अच्छे-अच्छे पकवान चढ़ाए जाते हैं। भोग भगवान को बहुत ही अच्छा 56 भोग का लगाया जाता है। तो मेरी यही कोशिश रहेगी कि मैं हर साल एक ना एक आपके लिए भोग प्रसाद बनाकर दिखाती रहूं। आपको ये वीडियो कैसे लगते हैं आप इसे ज़रूर मुझे बताइए। 10 मिनट हो गए हैं। अब इसमें मैं ये 1/3 कप चीनी का बूरा डाल रही हूँ। आप चाहें तो नॉर्मल चीनी भी ले सकते हैं। 1/3 कप ये मैंने चीनी का बूरा डाला है और इसे भी घुलने तक पका लेंगे। हमें इस दूध को गाढ़ा नहीं करना है, हमें इसे मीठा दूध की तरह ही बनाना है। जब चीनी घुल जाएगी, उसमें थोड़ा सा बॉईल आ जाएगा। इसे चला चला कर 7 से 8 मिनट और हम इसे पका लेंगे। लगातार चलाते जाएं जिससे बर्तन में दूध लगे ना। ये देखिए कितना बढ़िया बॉईल आ रहा है, थोड़ा दूध कम भी हो गया है हमारा।
अब मैं डालूँगी इसमें केसर वाला दूध। मैंने वन फोर्थ कप दूध में कुछ सात से आठ स्ट्रैंड्स केसर के डालकर इसे एक डेढ़ घंटे पहले रख दिया था। इसे मैं इसमें डाल दूँगी। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। इसके साथ में डालूँगी मैं सात से आठ कुटी हुई इलायची और कुछ ड्राई फ्रूट्स। और बस इसे मैं हल्का सा और बॉईल करूँगी तेज़ आंच पर और गैस को बंद कर दूँगी। ये हमारा मीठा दूध रेडी हो गया है। चलिए अब हम बॉल्स की तैयारी करते हैं। अब एक परात में मैं 200 ग्राम के करीब ताज़ा पनीर ले लूँगी। इसमें डालूँगी दो टीस्पून रवा और उसके साथ ही तीन टीस्पून गेहूँ का आटा। और इन सभी को अच्छी तरह से हमें पहले मिक्स करना है कि अच्छी तरह से तीनों आइटम एक दूसरे में मिल जाएं। और इसे आप हाथों से करेंगे तो अच्छी तरह से ये मिक्स होगा। ये इस तरह से इसे मिक्स करके, जैसे मैं वीडियो में कर रही हूँ, कर लीजिए और इसे बाइंड कर लीजिए। ये जब सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी तो ये डो का शेप ले लेगा। ये देखिए डो की तरह ये बन गया है पूरा। अब हमें हथेली के इस भाग से इसे मैश करना है। ये देखिए किस तरह से मैं इसे मैश कर रही हूँ। इस तरह से मैश करते करते हमें इस डो को पूरा चिकना कर लेना है। ये जो अभी रवीला सा दिख रहा है, सूजी, आटा और पनीर, ये तीनों चीज़ों को मिक्स तो हमने कर दिया था। अब इसे सारा मिलाकर हमें चिकना करना है। ये देखिए अब ये पाँच मिनट बाद मेरा ये इतना चिकना हो गया है। हमारा ये डो पूरा रेडी हो गया है और बहुत ही चिकना हो गया है। अपने आप ही ये हाथ में बाइंड होने लगा है। अब इसकी हमें छोटी-छोटी लोइयाँ काट लेनी है, देखिए, और दबाकर इसे चिकना कर लेना है। इस तरह से सारी लोइयाँ बनाकर हम तैयार कर लेंगे। इतने डो में हमारी आठ से नौ गोलियाँ बनकर रेडी हो जाएंगी। तो चलिए अब हम इसे करते हैं फ्राई। अब मैंने एक कढ़ाई में देसी घी ले लिया है। आप चाहें तो इसे तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। इस देसी घी को मैं गरम होने दूंगी। जैसे ही ये गरम हो जाएगा, इसमें मैं धीमी आंच पर, मैं घी को भी धीमी आंच पर ही गरम करूंगी। अब मैं एक जो हमारी लोई है उसे हम फ्राई करके देख लेंगे कि कहीं ये टूट तो नहीं रही है। नहीं, मेरी ये बिल्कुल परफेक्ट बनी है। हमें आँच को धीमा ही रखना है। इसे एकदम से ना छुएं, जब ये हल्का पक जाए तब इसे छुएं, ये टूट सकती है।
अब मैं इसके साथ बाकी सारे भी डाल दूँगी और इन्हें अच्छी तरह से हमें तल लेना है। हमें तलते समय एक ही बात का ध्यान रखना है कि हमें इन्हें तुरंत नहीं पलटना है, वरना ये टूट जाएंगी। और दूसरी बात ये कि हमें आंच को धीमा ही रखना है। अगर आप आंच तेज करके इन्हें तलेंगे तो ये ऊपर से तो गोल्डन कलर की हो जाएंगी, वरना अंदर से ये कच्ची रह जाएंगी। ये देखिए कितना बढ़िया गोल्डन कलर आया है, तलकर रेडी हो गई है। इसी तरह से मैं सारे तलकर निकाल लूँगी। मैं बीच-बीच में दूसरे बैच के भी डालते जाऊँगी। कढ़ाई में अभी जगह है। आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा और भगवान को भोग लगाइएगा। फिर मुझे फीडबैक देना मत भूलिएगा। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सपोर्ट करें। ये लीजिए, ये हमारी सारी बॉल्स बनकर रेडी हो गई हैं। बहुत ही परफेक्ट तलकर ये रेडी हुई हैं, क्योंकि मैंने इन्हें धीमी आंच पर तला था। अब ये हमारा मीठा दूध भी रेडी है। अब ये सारी जो बॉल्स हैं हम इसे इस मीठे दूध में डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और इस दूध को हमें दो से तीन घंटे ऐसे ही छोड़ देना है, जिससे सारी बॉल्स में ये मीठा दूध सोख हो जाए। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ना। ये लीजिए, दो से तीन घंटे मुझे हो गए हैं। ये साइज़ में थोड़ी बढ़ गई हैं। अच्छी तरह से जो दूध है वो बॉल्स में जा चुका है। ये हमारी Rasabali रेडी हो गई हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स कटे हुए और तुलसी दल डालकर भगवान को लगाऊंगी भोग। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जय जगन्नाथ, राधे राधे।